प्रतन सूत्र या महामारी का विजय का सूत्र सूत्र का मतलब है जो बातें महामारी में लोगों के फायदे के लिए और महामारी को खतम करने के लिए भगवान बुद्ध ने वैसाली में कही जब वैसाली में महामारी आई और सब पेड़ पौदे सूख गए और बारिस मही हुई और लोग भूके मन लगे और बीमारी से मन लगे तब भगवान बुद्ध को वहां बुलाया जो एक गंगा को पार करके आए गंगा का मतलब है एक नदी को सारी नदीयों को पाली के अंदर पौरानी भासा में गंगा ही बोलते हैं वो एक गंगा को पार करके आए तब उन्होंने वहां पर जो बातें कहीं उनको रतन सूत के नाम से जानते हैं रतन माने होता है जैम, यानि के जो जैली के इंदर सबसे बड़िया हीरा पन्ना मोती होता है, उसको जैम बोलते हैं, और सुत्र का मतलब है, जो बात कहते थे वो इसको सुत्र बोला करते थे, जिसको बाद मैं संस्काइब भासा में सुत्र कहने लगे, तो रतन सूत इसलिए बोला जाता है क्योंकि सारे सूतों में महामारी और दुख को कष्ट को हटाने के लिए ये सूत सबसे बड़ा काम्याब रहा इसको बाद के समय और उस समय भी बहुत बार याद किया जाता है, बोला जाता है, समझा जाता है इसके बोलने से और इसके रटने से कोई बीमारी ठीक नहीं होती नहीं ये कोई वाइरस को या बैक्टरिया को या पैरासैट को या किसी सुच पराणी को जो आपको नुक्सान पुचाता है या कि इसमें कोई ऐसी गुण है नहीं ये कोई बारिस पैदा कर सकता है मगर जैसी मांसिक इस्थिती होती है बीमारी के अंदर और मांसिक इस्थिती के कारण कमजोर होने से बीमारी जादा हवी हो जाती है इस रतन सुत में संग के, बुद्ध के और धम के अच्छे अच्छे गुण जितने भी हैं याद किये जाते हैं, बताय जाते हैं क्योंकि उस समय सभी लोग धन्म में पारांगत होते थे इसलिए उसको समझ लेते थे और अपने मन के अंदर जैसे ही उसको समझते थे, उनके अंदर एक positive energy का संचार होता था, जो उन्हें महामारी से लडने में या बीमारी से लडने में सुभिता जनकुता था, इसके लावा मन से सभी लोगों जितने भी होते थे वहाँ, वो जो सुक्ष्म पराणी हैं या जितने भी पराणी हैं उन सब से एक request की जाते थी कि आपको ये बली देते हैं आपको खाना देते हैं, सारे मन से आपको कोई नगुतर देते हैं, इसलिए आप इन पर एक बबाय रखें और अपना विक्रा लूप धरन ना करें, इनकी रक्षा करें और इससे पोजिटिव एनर्सी जे और उनसे request करने से, क्योंकि वाइबरेशन में जो विपसना करते हैं, विपसना करने से ठीक ऐसे, जैसे कोई कुटा बहुत ज़्यादा काटने लिए त्यार हो या भौकरा हो और आप उसके उपर हाथ फे नसू करते हैं तो वो प्यार से शान्त हो जाता है ठीक ऐसे ही, अगर आप किसी सूच में सूच प्राणी से भी, अगर मन से ये बात कहेंगे, कि सब शान्त हो जाए सब सुखी हो जाए, शान्ती हो जाए तो वहाँ शान्ती स्थापित होने के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक ऐसे ही जैसे अगर कहीं जगड़ा हो रहा हो दो आद्यों में और वो बहुत जोडोड से बोल ले हैं और वहाँ पे कोई शान्त मन से आ जाए और वो आके कहें कि भाई, आप जगड़ा क्यों कर रहे हो तो उसकी वाणी एतनी ठंडी और सान्त होती है कि जगड़ा करने वाले अपने आपको सीतल महसूस करना सुरू करते हैं और जगड़ा शान्त होना सुरू हो जाता है तो रतन सूत नंबर आठ ये जो रतन सूत नंबर आठ है ये इस प्रिकार है ये अरिय सच्चानी विभाव यंती गंभीर पैयेन सू देशित तानी किंचापी ते होन्ती भूसप्ट मत्ता नै ते भवं अठ ममा दियंती इदंपी संगे रतनंग पडितंग एतेन सच्चेन सुवत्थी होतू ये अरिय सच्चानी विभाव यंती ये माने जो अरिय सच्चानी का मतलब है जो आरे अरिय सच्चे है यानि कि जो नोबल टूथ है दुख है, दुख का कारण है, कारण का निवारण है और निवारण का रास्ता है मार्ग है जो बताया बुतिने जिस पर चले और लाकों लोग बात में चल भी रहें आस्तिक चल लें ये दुखों को दूर कर दिता है पर्मनेंट रोप से इसलिए इसको अरिय सच्च मार्ग बोलते हैं क्योंकि इससे स्रेष्ट हो जाता है मनुस्से व्यक्ति स्रेष्ट हो जाता है इसलिए अरिय का मतलब स्रेष्ट होता है सच्चा होता है ये अरिय सच्चानी विभाव यंती ये भाव यंती का मतलब है जो इसका भाव करता है यानि जो इसका अभ्यास करता है जो इसकी प्रैक्टिस करता है गंभीर पैयन सुदे सितानी गंभीर पैयन मतलब गंभीर पैया के साथ जो प्रग्या के साथ में बहुत गंभीरता से इसका अभ्यास करता है सुदे सितानी और जो इसको अच्छी तरह से सुदे सित करता है यानि कि समस्ता है और जानता है किंच अपी ते होंती किंच अपी यानि किंच और अपी किंच अपी का मतलब है कोई भी किंच माने कहिया माने जो किंच माने होता है वो कोई और अपी माने भी कोई भी ते होंती ते माने भे और होंती माने होता है भूसप मत्ता भू सप मत्ता यानि कि अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति है भू सप मत्ता का मतलब है बहुत अधिक प्रमत्त वाला भू सप मत्ता भू से प्रमत्त इसका मतलब है कि कोई बहुत अधिक प्रमाद वाला भी अगर व्यक्ति है जो बहुत गंभीर पैया के साथ और आरिय सचों के मार को जानकर उस पे चलता है यानि कि फिर भी उसका आठवा जनम नहीं होता है यह जो आठवा जनम है इसमें सबसे खास बात है जो यह रतनसूत नंबर 9 है क्या है इसके अंदर क्योंकि मनुष्य के लगातार प्राणियों के लगातार जनम होती रहते हैं हम इसको देखते हैं जैसे मैं अपने माता पिता से जनम लेके आया हूं तो यह सच्चा ही है कि मेरा जनम हुआ है और जो मेरा बच्चा है जो मेरा बेटा है उसका जनम हुआ है यह भी सच्चा ही है पीछे मेरे माबाब का भी जनम हुआ है वो कहीना कहीं से ये भी सच्चा ही है यानि कि हम जनम के वर्जन हैं आगे हम जनम में बढ़ते जा रहे हैं सेम वर्थ नहीं है मगर next वर्थ है next वर्थ है अगला जनम है अगला जनम है हो रहा है तो अगले जनम का जो वर्जन है उसका एक principle पर इसका सिध्धानत है नेचर के अंदर कि नेचर बर्थ को कैसे रिपीट करती है और कैसे बर्थ बनता है ये बुद्ध ने देखा तब ही इसको परमज्यान बोलते है कि बर्थ के होने का सिश्टम क्या है मनुस्य का या प्रानी का बर्त का सिस्टम क्या है इसको पटिच्चे समुत्पाद में बताया हुआ है मैं पटिच्चे समुत्पाद का एक एक करके वीडियो बना रहा हूँ कुछ आ गही है आप देखते रहे हैं इसमें जो आठमा जनम लेने वाली बात है आठमा इसलिए है क्योंकि अगर कोई व्यक्ति धम में चलता है धम में जाता है और वो अपने आगे के धम को आगे के जनम को बंद करना चाहता है खतम करना चाहता है, मुक्त होना चाहता है, मुक्त प्राप करना चाहता है अम्रत छकना चाहता है, अमत होना चाहता है तो ऐसे व्यक्ति का अगर धमों में पारंगत हो जाता या चलता है तो साथ जनम होते हैं मैकजियों सुत अपन वाले व्यक्ति के तो ऐसा व्यक्ति अगर प्रमादी भी हो जाए और अत्यादिक प्रमादी भी हो जाए तो भी उसका आठमा जनम नहीं होता उसका जनमों से मुक्ति हो जाती है वो अरत हो जाता है हाइस्ट नौलिज को प्राप्त कर लेता है ये इस धम की सबसे खूपसवत बात है इदंपी संगे रतनंग पणितंग यानि कि ये जो संग है इसकी ये सबसे खूपसद बात है कि इसमें कोई सोता पन है और वो अगर सारकुछ करने के बाद में प्रमादी भी हो जाता है तो अभी वो आठमा जनम नहीं लेता उसका मुक्ति हो जाती है एतेन सचेन सुवत्ती हो तूप इस सची बात से जितना भी एक कश्ट महिहां लोग है उनके कश्ट दूर हो जाएं मामारी खतम हो जाएं और सब सुखी हो जाएं सुवत्ती हो जाएं सुवस्ते हो जाएं ऐसा इसमें कहा गया है धन्यवार संखन्षरनंगाचानी